वक्त और किस्मत पर कभी घमंड मत करना, क्योंकि सुबह उनकी भी होती है जिनका वक्त खराब होता है। जिंदगी में अगर आपको किसी ने ठुकराया है तो हमेशा याद रखना कि निखरता वही है जो ठुकराया जाता है। नमस्कार, मैं हूं kamal shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत आपके अपने चैनल में और बुध के मेष राशि में गोचर फल के इस विशेष एपिसोड में। यह एपिसोड आपकी राशि, नाम राशि अर्थात मून साइन पर आधारित है। बुध को ज्योतिष शास्त्र अनुसार बुद्धि तथा प्रखरता का स्वामी माना जाता है। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार बुध क्योंकि चंद्रमा ग्रह और बृहस्पति की पत्नी तारा से उत्पन्न हुए हैं तो उनका पालन पोषण बृहस्पति जी ने किया है, तो उनमें बृहस्पति और चंद्रमा दोनों के गुण पाए जाते हैं। एक तरफ बुध ज्ञान को देने वाले हैं, दूसरी ओर तीव्रतम बुद्धि को प्रदान करने वाले हैं और इसके साथ ही बुध ग्रह को सुंदरता, सौम्यता देने वाले ग्रहों में जाना जाता है और बुध ग्रह उत्तर दिशा के स्वामी है। बुध ग्रह की विशेषता है कि बुध जब भी क्रूर ग्रहों के साथ में युति करते हैं तो अशुभ प्रभाव देते हैं और सौम्य ग्रहों के साथ में, शुभ ग्रहों के साथ में जब युति करते हैं तो शुभ फल देते हैं। बुध ग्रह दसम भाव अर्थात कर्म भाव और चतुर्थ भाव सुख भाव का कारक होने के कारण आपके जीवन में सुख, वैभव, मान सम्मान और संपत्ति के कारक माने जाते हैं। और यही बुध ग्रह जब आप स्टडी करते हैं तो कानून, कॉमर्स, शिल्प और मेडिकल के क्षेत्रों में भी शिक्षा के कारक माने जाते हैं। आइए अब बात करते हैं बुध के साथ में युति करने वाले या दृष्टि संबंध बनाने वाले ग्रहों के प्रभाव की। जन्म कुंडली में या गोचर कुंडली में बनने वाले हर योग का कोई न कोई प्रभाव हमारे जीवन पर जरूर पड़ता है, क्योंकि ग्रहों की चाल ही आपको बुरा या अच्छा करने की ओर प्रेरित करती है। बुध के मेष राशि में प्रवेश करने पर राहु और शुक्र से युति हो जाएगी और शनि और केतु से दृष्टि संबंध बन जाएगा। इस युति और दृष्टि संबंध का क्या परिणाम मिलेगा, सबसे पहले यही जान लेना चाहिए। तो बात करते हैं बुध और राहु की युति की। यदि बुध के साथ में राहु की युति है तो वह व्यक्ति बहुत ही बड़ा बोल बोलने वाला अर्थात डींगे हाँकने वाला होता है और इस गोचर में व्यक्ति की बुद्धि कम हो जाती है, परंतु दिखावा बहुत ज़्यादा करता है, जैसे बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है। और ऐसा जातक अंतर्जातीय विवाह करता है। ऐसे लोग फिल्म इंडस्ट्री में फोटोग्राफर हैं तो इस गोचर में बहुत लाभ कमाएंगे। बुध और शुक्र की युति के बारे में बात करते हैं। बुध ग्रह शुभ ग्रह है और शुक्र की युति से बनने वाला योग लक्ष्मी नारायण योग कहलाता है। बुध बुद्धि और विवेक या हास्य का कारक है, कॉमेडी का कारक है, तो शुक्र सौंदर्य, भोग विलास का कारक है। लक्ष्मी योग में बुध को विष्णु और शुक्र को लक्ष्मी जी की श्रेणी दी गई है। इन दोनों ग्रहों का आपसी संबंध बहुत ही शुभ फल प्रदान करता है। यह योग सुख सौभाग्य को बढ़ाने वाला योग है। जिस भाव में भी यह योग बनता है, जिस भाव पर दृष्टि डालता है, उस भाव संबंधित विशेष तरह के शुभ फल स्थिति के अनुसार जरूर मिलते हैं। बुध और शनि का दृष्टि संबंध क्या कहानी करता है?
कि बुध के साथ में शनि का दृष्टि संबंध होने पर व्यक्ति नेगेटिव सोच विचार करने लगता है। कोई भी काम को करने से पहले बहुत बार सोचेगा और हमेशा चेहरे पर उदासी देखी जा सकती है। लेकिन इस समय में जमीन जायदाद के काम में शानदार सफलता हासिल कर सकता है। स्टूडेंट्स को इस गोचर में पढ़ने में आलस सताएगा और स्टडी के दौरान कोई न कोई परेशानी उनको आती रहेगी। तो ऐसी स्थिति में budh ke upay जरूर करने चाहिए। बुध और केतु का दृष्टि संबंध, जब बुध के साथ में केतु ग्रह का दृष्टि संबंध बन जाता है तो मोक्ष के बारे में सोचने लगता है, हमेशा आत्मज्ञान की बातें करने लगेंगे। इस गोचर में स्किन प्रॉब्लम की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और इस समय काल में, इस गोचर में अनैतिकता की ओर आकर्षण बढ़ जाएगा, नेगेटिव चीज़ों की ओर अट्रैक्शन है वो बढ़ जाएगा। अब यही युवराज बुध ग्रह 31 March 2023 की दोपहर दो बजकर के तिरपन मिनट पर मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे और यहाँ से 7 जून 2023 की रात्रि को 8 बजे तक मेष राशि में गतिशील रहेंगे। बुध पृथ्वी तत्व के स्वामी हैं और मेष राशि में प्रवेश करके अग्नि तत्व से संबंध बनाएंगे। तो आइए देखते हैं कि मेष राशि में बुध गोचरवश आपको क्या देने वाले हैं, शुभ या अशुभ। तो आरंभ कर रहे हैं मेष राशि से। बुध आपकी राशि में ही गोचरवश प्रवेश करेंगे। मन और बुद्धि में नया जोश, नई आशा की चमक दिखाई देने लगेगी। आपका कामकाज में मन लगने लगेगा और इस समय आप अपनी बोलने के स्टाइल से, वाणी के प्रभाव से आप किसी का भी दिल जीत सकते हैं। लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि दूसरों की निंदा करने में, चुगलखोरी करने में अपना समय वेस्ट नहीं करना है। ऑफिस में भी गॉसिप से बचना है। दाम्पत्य जीवन में भी कुछ समय तक मधुरता बनी रहने की आशा है और माता जी से स्नेह और सुख में वृद्धि होने के योग बनेंगे। लेकिन धन हानि और कहीं न कहीं पुलिस कंप्लेंट का भय भी रहेगा, इसलिए अपने आचरण पर, अपने क्रियाकलापों को बहुत अच्छे ढंग से सोच समझ करके करें या उनको कंट्रोल करें। छोटे मोटे झगड़ों के कारण नुकसान भी हो सकता है, संबंधियों से नुकसान मिल सकता है, यात्राओं में सुख नहीं मिल पाएगा और यहाँ तक कि संभव हो तो इस समय काल में यात्रा बहुत सावधानी से करनी चाहिए। पोस्टपोन कर सकते हैं, नुकसान नहीं है तो पोस्टपोन कर देना ज़्यादा अच्छा है। तो उपाय के तौर पर प्रतिदिन बुध ग्रह के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। तो आइए अब बात करें वृषभ राशि की। बुध आपकी राशि से द्वादश भाव में अर्थात ट्वेल्थ हाउस में गोचर वश प्रवेश करेंगे। आपके लिए परिवर्तन एक्सपेंसेस बढ़ने की स्थिति पैदा करेगा। धन में तथा सुख में कुछ कमी आ जाएगी और मन में संताप रहेगा, पश्चाताप रहेगा। कोई भी खाने पीने की चीज़ों में भी इंटरेस्ट नहीं रहेगा। लड़ाई झगड़े के कारण आपको कोई न कोई समस्याएं हर कार्य में आती ही रहेगी। शत्रुओं के द्वारा आपका अपमान हो सकता है या आपको हार मिल सकती है, पराजय हो सकती है। शारीरिक स्वास्थ्य भी इस समय कुछ अच्छा नहीं रहेगा। उन स्टूडेंट्स को इस समय अपने स्टडी में, एजुकेशन में ऑब्स्टिकल्स देखने को मिलेगा या उनको अनसेटिस्फैक्शन प्राप्त हो सकता है जो ग्रेजुएट या उससे ऊपर की कोई एग्जाम दे रहे हैं या स्टडीज़ कर रहे हैं। उपाय के तौर पर आपको नित्य प्रतिदिन भगवान गणपति जी की पूजा उपासना करनी है और उन्हें दूर्वा चढ़ानी है, दूर्वा अर्पित करनी है। आइए अब बारी है मिथुन राशि की। बुध आपकी राशि से एकादश भाव में, लाभ भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। आपके रुके हुए कामों में अचानक से स्पीड आएगी, आपकी मेहनत रंग लाएगी, साथ ही साथ भाग्य का साथ भी अब आपको मिलने लगेगा, जिससे आप कुछ प्रॉफिट की स्थिति में, फायदे की स्थिति में आ सकते हैं। हालांकि जो लोग नौकरी कर रहे हैं उन पर अपने काम का प्रेशर बना रहेगा, लेकिन यह भी तय है कि यदि आप इस समय मन लगा करके काम करते हैं तो फ्यूचर में आपके मान सम्मान में, आपके पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि भी होगी। संतान प्राप्ति की संभावनाएं बन रही है, शुभ कार्यों को करने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। और उपाय के तौर पर अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा करके बुधवार के दिन आपको 5-6 कैरेट का पन्ना या फिर उसका उपरत्न ऑनेक्स पहनना शुभ रहेगा। आइए अब बात करें कर्क राशि की। बुध आपकी कर्क राशि से दसम भाव में, जिसे कर्म भाव कहा जाता है, प्रोफेशन भाव कहा जाता है, उसमें गोचरवश प्रवेश करेंगे। लंबे समय से चल रही ऊहापोह या कश्मकश, दबाव, प्रेशर कुछ समय के लिए कम हो सकता है। कोई नई पोस्ट की प्राप्ति हो सकती है और इस समय काल में अपने कंपटीटर्स, अपने विरोधियों की पराजय देखने का सुख मिल सकता है। और यदि आप बिजनेसमैन हैं तो आपका टर्नओवर सुधरने लगेगा। इस फाइनेंशियल दौर में भी आप तेजी से स्थिति को नियंत्रित कर लेंगे, नए नए ढंग, नई नई स्कीम अपना करके अपने काम काज को बढ़ाएंगे और इस समय काल में मेंटली, फिजिकली सुख और शानदार दाम्पत्य सुख भी प्राप्त करेंगे। आपके द्वारा जनहित के, समाज हित के, जरूरतमंदों के भरण पोषण के कुछ कामकाज भी हो सकते हैं। उपाय के तौर पर घर और ऑफिस में बुध यंत्र का पिरामिड या नवग्रह दोष निवारक पिरामिड स्थापित करना शुभ रहेगा। आइए अब बात करें सिंह राशि की। बुध आपकी सिंह राशि से भाग्य भाव में, नाइन्थ हाउस में गोचरवश प्रवेश करेंगे। आपके लिए यह समय सौभाग्यशाली रहने के संकेत हैं। स्पेशली वो लोग जो मीडिया में हैं, सिनेमा में हैं, थिएटर में, संगीत से संबंधित या लिटरेचर से संबंधित कोई सेक्टर से जुड़े हुए हैं, उन लोगों के लिए यह समय काफ़ी क्रिएटिव कहा जा सकता है। इस गोचर में आप अपनी किसी क्रिएशन से, किसी परफॉर्मेंस से बहुत शानदार प्रसिद्धि प्राप्त कर सकते हैं। तो इस समय काल में हालांकि आपके खर्चे बढ़ेंगे, लेकिन फिजूल खर्चे से जितना हो सके अपने आप को बचाने का प्रयास करना है। यात्रा में असुविधा हो सकती है या लॉस हो सकता है। उपाय के तौर पर अपने पिताजी को पेन या कोई पुस्तक आप खरीद करके गिफ्ट देना चाहिए, जो उनकी पसंद है उसके अकॉर्डिंग। आइए अब बात करें कन्या राशि की। बुध आपकी कन्या राशि से आठवें भाव में, मारक भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। इस गोचर से धन का लाभ और संतान का सुख मिलेगा। संतान से मिलना संभव हो सकता है या संतान का साथ मिल सकता है, सहयोग मिल सकता है। पारिवारिक कलह और शारीरिक कष्ट में कुछ राहत मिलने लगेगी।
अपनी वाणी और विचारों में संयम रखना पड़ेगा और अपने काम, जो काम काज है, जो कैरियर है, जो प्रोफेशन है, उसमें भी आपको धैर्य बनाए रखना पड़ेगा। कुछ समय के बाद में आपका जीवन सामान्य बना रहेगा, आपके विरोधियों पर भी आपका कंट्रोल रहेगा, सफलता आपको मिलेगी और सफलता मिलने से आपकी प्रसन्नता भी बढ़ेगी। आर्थिक और सामाजिक स्थिति में कुछ इम्प्रूवमेंट, कुछ जो प्रोग्रेस संभव होगी। उपाय के तौर पर आपको किन्नरों का सम्मान करना चाहिए और उन्हें हरे रंग की कोई भी वस्तु भेंट कर सकते हैं जो भी उन्हें चाहिए। आइए अब बात करें तुला राशि की। बुध आपकी तुला राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। दाम्पत्य जीवन में चल रही उथल पुथल शांत होने का समय है और अगर किसी तरह के कम्युनिकेशन गैप की वजह से रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम चल रही है तो इसका समाधान भी इस समय निकल सकता है। व्यवसायी जातकों के लिए भी यह समय शुभ रहने की उम्मीद कर सकते हैं। सरकार की ओर से भय लगा रहेगा तथा बहुत खर्च करना पड़ेगा। यात्रा भी सुख से पूरी नहीं हो पाएगी और कई प्रकार की चिंताओं से आप इस समय काल में ग्रस्त रहेंगे या दुखी रहेंगे, परेशान रहेंगे। उपाय के तौर पर अपनी जेब बटुए में या पर्स में आपको हरे रंग का रुमाल रखना चाहिए या कोई हरे कागज पर अपनी कामना लिख करके वो उसमें रख सकते हैं। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। बुध आपकी वृश्चिक राशि से रोग भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। इस गोचर में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, इंटरव्यू में आपको सक्सेस मिल सकती है। जो लोग लिटरेचर प्रेमी हैं उन्हें ज्ञानवर्धक साहित्य पढ़ने का, सुनने का, देखने का अवसर मिलेगा, लोगों से मिलने का अवसर मिलेगा। इस समय विरोधियों को, अपने कॉम्पिटिटर्स को आप शांत कर पाएंगे और अच्छा फिजिकल और मेंटली रिलैक्सेशन आपको प्राप्त होगा। जो लोग राइटिंग में या संगीत में एफर्ट कर रहे हैं या उसमें कोई न कोई इनरोल कर रहे हैं, उन लोगों को बहुत अच्छी प्रसिद्धि मिलने वाली है। जो लोग बिजनेस में हैं उनको अपने कंपटीटर्स वाला जो भी चुनौतियां मिल रही है उनका सामना करने में समर्थ रहेंगे और भाग्य का साथ भी इस समय आपको मिलेगा। या फिर ये बोल सकते हैं कि इस समय काल में मेहनत का लाभ आपको और अधिक मिलेगा क्योंकि भाग्य का सपोर्ट मिल रहा है। उपाय के तौर पर आपको प्रतिदिन गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए या हर बुधवार को तो जरूर ये काम करें। आइए अब बात करें धनु राशि की। बुध आपकी राशि से पंचम भाव में शिक्षा और संतान भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। तो इस गोचर में आपकी रोमांटिक लाइफ अच्छी रहने के संकेत हैं। स्टूडेंट्स को अपने कैरियर पर फोकस करने की आवश्यकता है। इससे आपकी लाइफस्टाइल बहुत शानदार होने वाली है। संतान से और स्पेशली पुत्रों से या जीवन साथी से अच्छी खासी बहस हो सकती है और उनको मनाने में भी आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। आर्थिक क्षेत्र में आप दिमाग का लोहा मनवा सकते हैं अपने कंपटीटर्स में या अपने क्षेत्र में। उपाय के तौर पर ज़रूरतमंद विद्यार्थियों को स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाना चाहिए जो भी ज़रूरतमंद स्टूडेंट्स हैं। आइए अब बात करें मकर राशि की। बुध आपकी मकर राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे।
इस गोचर से आपको फाइनेंशियली गेन मिल सकता है, चाहे कहीं से भी मिले। जो लोग कमीशन ब्रोकरेज का काम करते हैं उन्हें अच्छी इनकम मिलने के संकेत हैं। माता जी के प्रति आपका लगाव बढ़ सकता है, उनके साथ में आपकी ट्यूनिंग बहुत अच्छी हो सकती है, आपका सामंजस्य बहुत अच्छा बैठ सकता है। और स्पेशली वो जातक जो कामकाज के सिलसिले में दूर रहते हैं उनके घर की याद सता सकती है या वो घर की तरफ लौट सकते हैं। इस समय काल में जमीन जायदाद में वृद्धि या कुछ सौदे का संकेत मिल रहा है या आप कोई उनको डील क्रैक कर सकते हैं। अच्छे विद्वानों से या भले लोगों से या बहुत हायर जो अथॉरिटी वाले लोग हैं उन लोगों से संपर्क बढ़ सकता है, उनसे सर्कल बढ़ सकता है या उनसे फ्रेंडशिप हो सकती है। घरेलू जीवन का सुख भी अच्छा मिलेगा। जो लोग प्रेम प्रसंगों में व्यस्त हैं उनकी रोमांटिक लाइफ अच्छी बनी रहेगी। उपाय के तौर पर आपको प्रतिदिन तुलसी के पौधे की पूजा करनी चाहिए और वहाँ पर रोजाना शाम को दीपक जलाना चाहिए। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। बुध आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में गोचरवश प्रवेश करेंगे। बुध का यह गोचर यह परिवर्तन आपके लिए मिक्स रिजल्ट लेकर के आया है। एक और जहां आपको अपनी मेहनत का फल इस समय मिल सकता है, तो वहीं दूसरी ओर सफलता प्राप्ति के लिए आपको कई बार बहुत ज़्यादा एफर्ट भी करने पड़ेंगे। आपके अपने परिवारजनों से झगड़ा या फाइनेंशियली प्रॉब्लम हो सकती है और इस समय लोगों से बातचीत करने में बहुत सही शब्दों का इस्तेमाल करें और ध्यान से करें, अन्यथा वो बात बिगड़ सकती है। और स्पेशली जहां आप कामकाज करते हैं वहां पर फिजूल की बातें, गॉसिप या लोगों की पर्सनल लाइफ में आपको नहीं झांकना है, न उसके बारे में डिस्कस करने वाला पर्सन बनना है। विरोधियों पर भी अपना नज़र जमाए रखें। नए नए फ्रेंडशिप्स, नए नए रिलायबल सोर्सेज भी इस समय काल में डेवलप होंगे। उपाय के तौर पर अपने छोटे भाई बहनों या अपने कजिन भाई बहनों को कुछ न कुछ गिफ्ट जरूर दें। आइए अब बात करें लास्ट राशि मीन राशि के बारे में। बुध आपकी मीन राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में गोचर वश प्रवेश करेंगे। इससे आपको अनएक्सपेक्टेड फाइनेंशियल गेन का योग बनेगा। आपके आनंद में, एंटरटेनमेंट में वृद्धि होगी। फाइनेंशियल गेन या संपत्ति या ऑर्नामेंट्स या कोई कोई गिफ्ट आपको मिल सकता है। अपनी बोलने के स्टाइल से, अपनी भाषा से आप इस समय अच्छी इनकम कर सकते हैं, अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और जो लोग मार्केटिंग के क्षेत्र में, इंश्योरेंस के सेक्टर में, उन लोगों को इस समय काल में बहुत अच्छी इनकम मिलेगी। स्टूडेंट्स को एजुकेशन में कुछ रिलैक्स मिलेगा। अच्छे ढंग से अपनी पसंद का खाना पीना आपको अवेलेबल होगा और सगे संबंधियों से फाइनेंशियल सपोर्ट मिलेगा। जो पहले आपने कहीं उधार पैसा दिया हुआ है वो वापस मिल सकता है या फाइनेंशियल सपोर्ट आपको मिल सकता है।
जो लोग कोई रोमांटिक लाइफ में हैं, रिलेशनशिप में, उनके हालात काफ़ी बेहतर होंगे। आपके प्रेम संबंधों में मधुरता आने लगेगी। लंबे समय से चली आ रही दूरियां अब अपने आप में मिट जाएंगी या वो दूरियां कुछ कम होने लगेगी। उपाय के तौर पर प्रतिदिन आपको तुलसी के पौधे को पानी देना है, शालिग्राम भगवान की पूजा करनी है, उस पर आपको तुलसी पत्र चढ़ाना है और उसी तुलसी पत्र को वापस प्रसाद के रूप में सेवन भी कर लेना है। आइए अब बात करें कुछ और उपायों के बारे में। नित्य गणपति जी की या विष्णु भगवान की पूजा उपासना करनी चाहिए। आप चाहे गणपति चालीसा का या विष्णु चालीसा का या फिर गणपति अथर्वशीर्ष का या पुरुष सूक्त का पाठ कर सकते हैं। आप ओम गंग गणपति नमः या फिर ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। तो इसमें से एक मंत्र गणपति का बीज मंत्र है और एक भगवान विष्णु का जो बीज मंत्र है वो है। कर्ज से राहत के लिए जो लोग भी कर्ज के इन्फ्लुएंस में, कर्ज के प्रेशर में, उन लोगों को हमेशा गणपति की पूजा अभिषेक करके वहाँ पर दूर्वा जरूर चढ़ानी चाहिए और आपको ऋण अर्थात गणपति स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। नित्य शालिग्राम भगवान की पूजा करें और उस पर तुलसी पत्र जरूर चढ़ाएं और वही तुलसी पत्र प्रसाद के रूप में वापस सेवन कर लें। आपको हर बुधवार को हरे साबुत मूंग, मूंग की दाल या घी, हरा कपड़ा, हरी वस्तुएं, हरी सब्जी, हरे फल या कांसे का कोई बर्तन या कपूर का दान सूर्योदय से एक घंटे के भीतर भीतर करना शुभ रहेगा। और यही दान यदि जो बुध के नक्षत्र है उसमें किया जाए तो और ज़्यादा शुभ है, जैसे अश्लेषा नक्षत्र, ज्येष्ठा नक्षत्र और रेवती नक्षत्र। आपको अष्टविनायक कवच और दशावतार विष्णु कवच धारण करना चाहिए। आप चाहें तो दोनों का कंबाइंड कवच बना करके भी धारण कर सकते हैं। इसमें से एक कवच जो अष्टविनायक कवच है वो गणपति का है और दशावतार जो कवच है वो विष्णु भगवान का है। तो आपको बुध के लिए दोनों की ही सपोर्ट की आवश्यकता रहेगी। ये था बुध का मेष राशि में गोचर फल। आपकी जन्म कुंडली में से एक ग्रह चंद्रमा को आधार बना करके मैंने ये गोचर फल आपको बताया, राशिफल आपको बताया है। आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली के संदर्भ में इस राशिफल को और सटीकता से जान सकते हैं और अच्छे ढंग से आप इसके बारे में जो विश्लेषण है वो अपनी कुंडली से करवा सकते हैं। और यूँ भी जब जीवन में समस्याएं हो, भविष्य में झांकना हो, कोई बहुत बड़ा डिसीजन करना हो, तब अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण जरूर करवाना चाहिए। जन्म कुंडली आपकी अपनी है, क्योंकि जन्म कुंडली आपके डेट ऑफ बर्थ, आपका टाइम ऑफ बर्थ और आपके प्लेस ऑफ बर्थ से बनी हुई है। तो जन्म कुंडली का इम्पैक्ट आपके जीवन पर ज़्यादा होगा, क्योंकि उसमें जो योग है, जो Rajyog है, जो दशा चल रही है, अंतर्दशा चल रही है, उसका इम्पैक्ट आपको ही मिलेगा। और जो राशिफल है, तो वो राशिफल तो एक ही राशि के करोड़ों लोग हैं, उन सब पे समान रूप से तो नहीं पड़ सकता, या हर राशि को ही अच्छा फल मिले या हर राशि को ही नेगेटिव फल मिले, ये भी संभव नहीं है। लेकिन ये एक प्रकार से जस्ट गाइडलाइन की तरह है कि ऐसा हो सकता है, हो सकता है तो आप जितना सावधान रहेंगे उतना आपको ही फ़ायदा होगा, और जहाँ फ़ायदा होने की उम्मीद है वहाँ पर ज़्यादा मेहनत करेंगे तो फ़ायदा या गेन ज़्यादा हो सकता है, उसमें भी आपकी ही भलाई है। जब भी आपको अष्टविनायक कवच या दशावतार विष्णु कवच के बारे में जानकारी प्राप्त करनी है, स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। और अपनी जन्म kundali vishleshan के लिए भी आप चाहे फेस टू फेस मिलें या आप सब घर बैठे हुए भी, चाहे आप कोई भी कंट्री में रहते हैं, कोई भी सिटी में रहते हैं, अपने कन्वीनियंट टाइम पर आप बातचीत कर सकते हैं, अपनी कुंडली का विश्लेषण करवा सकते हैं, जो भी प्रश्न पूछना चाहें वो प्रश्न पूछ सकते हैं और जो भी उसके जो आंसर होगा, उपाय होंगे, मैं ज़रूर आपको बतलाऊंगा। और आप और मेरे बीच में तीसरा कोई नहीं होगा, इसलिए आप अपनी पर्सनल से पर्सनल प्रॉब्लम भी डिस्कस कर सकते हैं बिना किसी संकोच के। तो जब भी आपको ऐसी जिज्ञासा हो अपनी जन्म kundali vishleshan की, तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क स्थापित करके अपॉइंटमेंट फिक्स करना है। लेकिन समय काल का ध्यान रखेंगे कि आपको यदि ऑफिस में फ़ोन करना है तो सुबह 10 बजे से लगा करके शाम को 6 बजे तक इंडियन स्टैंडर्ड टाइम में आप फ़ोन कॉल करें। जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर आप मैसेज कभी भी कर सकते हैं। जो ही स्टाफ अवेलेबल होगा, ऑफिस में आएगा नेक्स्ट डे, आपको आपके मैसेज का जवाब दिया जाएगा या आपसे बातचीत की जाएगी। मैं हमेशा कामना करता रहता हूं और हमेशा करता रहूंगा कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, घर के छोटे छोटे बच्चों का और घर की महिलाओं का बहुत ज़्यादा सम्मान करें और घर के बुजुर्गों की बहुत बहुत देखभाल करें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करें। भगवान जो गणपति महाराज है, विष्णु भगवान है, वो आपकी रक्षा करें। बहुत बहुत धन्यवाद।